मेटल्स ने किया चीन को इग्नोर। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं? इसलिए क्योंकि आज हमने देखा कि चीन के जो पांच साल के लोन प्राइम रेट है उसमें बाजार उम्मीद से कहीं ज्यादा बड़ी कट देखने को मिली और ऑलमोस्ट 25 बेसिस पॉइंट्स, एक चौथाई परसेंट की कट आई, तीन दशमलव नौ पांच परसेंट के पांच पांच साल की जो लोन प्राइम रेट है उसे रखा गया है पीपल्स बैंक ऑफ china यानी कि चीन के सेंट्रल बैंक की तरफ से। माना जा रहा है कि इसे जो वहां का प्रॉपर्टी सेक्टर है उसको संभालने की कोशिश की जा रही है, उसकी इकोनॉमी को, अर्थव्यवस्था को सपोर्ट करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं ना तो वहां के स्टॉक मार्केट्स को और ना ही मेटल मार्केट को ये बात कुछ खास पसंद आई है। ये इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि चीन में जो Dalian Exchange है आयरन ओर उसमें एक महीने के निचले स्तर पर गिर गया, ऑलमोस्ट तीन साढ़े तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिली। SGX पर आयरन ओर दो हफ्ते के लोस पे चला गया, स्टील रिबार की कीमतें साढ़े तीन महीने के निचले स्तर पर और LME कॉपर समेत जितने भी बेस मेटल्स हैं या शंघाई मेटल्स जितने भी हैं, यहाँ पर चीनी मेटल्स जितने भी हैं वो भी यहाँ पर लाल निशान में दिखाई दिए। कारण क्या है? दरअसल डॉलर इंडेक्स की मजबूती का असर है, अमेरिकी ट्रेजरी यील्ड है ढाई महीने की ऊंचाई पर है, अमेरिका में ब्याज दरें जल्द घटने की संभावना ही नहीं है।